Hello friends, welcome again in my channel. वैसे ये जो वीडियो मैं बना रही हूँ Payoneer account का, तो ये एक कॉमन वीडियो है क्योंकि Payoneer account सिर्फ स्टार मेकर के लोगों को ही काम नहीं आने वाला है, ब्रॉडकास्टर्स को। यदि हम कहीं से भी इंटरनेशनल जो करेंसी है उसको एक्सचेंज करके अपनी इंडियन करेंसी में चेंज करना चाहते हैं और हमारे पास बाहर कंट्रीज से हमको जो हमारा पैसा है वो लेकर आना है, तो हमको Payoneer बैंक की अकाउंट की बहुत ज़रूरत होती है और ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ और इसमें स्टेप बाय स्टेप मैंने समझाने की कोशिश करी है। और स्टार मेकर के लोगों के लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मैं खुद एक ऑफिशियल एजेंसी ब्रॉडकास्टर हूँ और मेरे कई वेरीफाइड जो ब्रॉडकास्टर फ्रेंड्स हैं और एजेंसी ब्रॉडकास्टर फ्रेंड्स हैं और एक नॉर्मल ब्रॉडकास्टर जो भी स्टार मेकर पर काम कर रहा है, तो उन्हें अब काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि स्टार मेकर की न्यू पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो है फाइव हंड्रेड डॉलर्स से जो कम के डायमंड्स हैं वो अब कॉइन सेलर जो है एक्सचेंज नहीं करेंगे डायरेक्ट। तो हमें बैंक ट्रांसफ़र करवाना पड़ रहा है या फिर Payoneer account खोलना ज़रूरी है। और मैं आपको बता दूं कि बैंक ट्रांसफ़र जो है मैंने उसका वीडियो अभी तक इसलिए नहीं बनाया क्योंकि बैंक ट्रांसफ़र से मैंने अपने डायमंड एक्सचेंज करने की कोशिश ज़रूर की थी। डायमंड एक्सचेंज जो है के लिए चले तो जाते हैं बट बार बार रिटर्न बैक हो रहे हैं और चाहे वो मैं गवर्नमेंट बैंक में ट्रांसफ़र करें या फिर प्राइवेट में, बट वो रिटर्न बैक आ रहे हैं। तो इस कारण से जो है जब मेरे डायमंड एक्सचेंज नहीं हो पाए और वो मनी में कन्वर्ट नहीं हो पाए, तो ये बहुत प्रॉब्लमेटिक चीज़ है जो बहुत लोग फेस कर रहे हैं। और इसलिए अब मैंने जो है Payoneer account खोला है और इसलिए आप लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ ताकि आप लोगों के लिए जो प्रोसेस है वो आसान हो जाए और आप किसी फ्रॉड से बचें। क्योंकि फ्रॉड इसलिए बोला मैंने क्योंकि हमारे एक आ, सर हैं जिन्होंने Payoneer account खोलने की कोशिश करी, पर Payoneer account के दौरान बीच में जो लिंक्स दी हुई होती हैं हेल्पलाइन की, जब उन्होंने उनसे कांटेक्ट किया तो हेल्पलाइन के लोगों के द्वारा थोड़ा सा फ्रॉड करने की कोशिश की गई और उनसे ओटीपी वगैरह की मांग की गई, बट वो सचेत थे इसलिए उन्होंने नहीं दिया। तो आप सभी से ये रिक्वेस्ट है कि पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा और किसी भी इस टाइप के फ्रॉड से बचने के लिए आप किसी भी हेल्पलाइन नंबर या किसी लिंक पर क्लिक ना करें। जो भी चीज़ें समझाई गई हैं उसे बहुत ध्यान से समझकर और Payoneer account खोलें। ये सेफ़ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरे कई फ्रेंड से बात हुई जो Payoneer account से एक्सचेंज कर रहे हैं अपने डायमंड्स को, तो इसलिए आप लोग भी कर सकते हैं और मैं खुद भी करूँगी। तो जो भी चीज़ें करें आ, अपने भरोसे पर और बहुत ध्यान से सोच समझ कर और स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को समझें और फिर करें और अकाउंट खोलें और फिर अपने डायमंड्स जो हैं आप एक्सचेंज करवा सकते हैं, चाहे वो फाइव हंड्रेड डॉलर से कम भी हो। और इसके कुछ फ़ायदे भी हैं, जैसे Payoneer आप अकाउंट open करते हैं तो उससे आपको क्या फ़ायदे होंगे, आप उससे भी कैसे मनी अर्न कर सकते हैं वो भी मैं बताऊंगी आपको। तो वो चीज़ों को पर भी आप ध्यान में रखें। और अभी मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आपको जो है Payoneer account को open करना है।
Payoneer account को ओपन करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी है, उस लिंक को आ, क्लिक करके आप सेफली जो है Payoneer account open कर पाएंगे, आ, उसकी जो भी इंफॉर्मेशंस हैं वो उनको आ, देकर। और दूसरा फ़ायदा ये है कि जब आप उस लिंक को क्लिक करके ही आप Payoneer account जो है अपना ओपन करेंगे तो आपको जो है फिफ्टी डॉलर्स का फ़ायदा हो सकता है। वो कैसे आ, कि जब आप ये Payoneer account open करेंगे और थाउजेंड जब डॉलर्स का जब आपके उसमें एक्सचेंज हो जाएगा, एक साथ होना ज़रूरी नहीं है, जब भी आपका थाउजेंड डॉलर्स का एक्सचेंज हो जाएगा Payoneer बैंक के थ्रू, तो जो है आपको फिफ्टी डॉलर्स जो है Payoneer बैंक जो है वो प्रोवाइड करेगा। तो इसका फ़ायदा ये भी है। तो आप उस लिंक के थ्रू जो है Payoneer जो अकाउंट है वो ओपन कीजिए और सेफली जो भी चीज़ें मैंने वीडियो में बताई हैं उसको बिना स्किप कीजिए करें और देखिए और उसको फॉलो करते हुए अपना Payoneer account open कीजिए। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप इस तरीके से आपके पास वो साइन अप फॉर्म आएगा और उसमें आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन ली जा रही है। इंडिविजुअल पर क्लिक किया मैंने और get paid by international clients और मार्केट प्लेसेस और फिर रजिस्टर किया। तो बस ये आप रजिस्टर करेंगे और आपके पास जो है फॉर्म के चार स्टेप में से पहला स्टेप जो है वो आ जाएगा और इसकी जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको फिलअप करनी है। चार स्टेप में से पहली स्टेप ये है, इंडिविजुअल पर है इसमें, क्योंकि हम इंडिविजुअली काम कर रहे हैं एज अ ब्रॉडकास्टर। यदि एक कॉमन पर्सन देख रहा है जो अपनी कंपनी ओन कंपनी को लीड कर रहा है तो आप कंपनी को भी कर सकते हैं। मैं अभी फ़िलहाल स्टार मेकर के लोगों के लिए बना रही हूँ, ब्रॉडकास्टर्स के लिए, इसलिए इंडिविजुअल पर क्लिक करना है। फर्स्ट नेम, लास्ट नेम आपका लिखना है और ये सब आप आधार कार्ड में से लिख दीजिए आपके, आप इंडिया के हैं तो। और ईमेल आईडी और आपको ईमेल एड्रेस जो है वो री एंटर करना है और फिर इस ईमेल एड्रेस जो है री एंटर करने के बाद आपको डेट ऑफ बर्थ करनी है। डेट ऑफ बर्थ के लिए ईयर में आपको थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, तो उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ कि क्या करना है। जब आप डेट ऑफ बर्थ के यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का ये फ्लैप दिखाई देगा। यहाँ जहाँ ऊपर आपको ईयर मेंशन हो रहा है ना, आपको उसको क्लिक करना है, नहीं तो आप आपका जो ईयर है बर्थ का वो आप ढूंढते रह जाएंगे। वो बड़ा प्रॉब्लम हुआ था मुझे भी। तो ये देखिए, आप उसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा। आप ऐसे स्क्रॉल करके अपना जो भी ईयर है वो सेलेक्ट कर पाएंगे। और यदि आपको मंथ सेलेक्ट करना है तो मंथ तो आप इस तरीके से आगे पीछे करके और आप सेलेक्ट कर सकते हैं और जिस भी मंथ में है आप उस डेट को ऐसे करके क्लिक कर सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से और करके आपको यहाँ सेट करना है तो वो यहाँ आपको दिखने लगेगा। ओके, अब जब आप स्टेप टू पर आएंगे तो देखिए इंडिया कंट्री थी तो वो तो अपने आप लिखी हुई आ गई। आपको आपका स्ट्रीट और नंबर जो है वो लिखना है और आपका ऑप्शनल एड्रेस हो वो भी आपको वापस मेंशन करना है यदि हो तो। सिटी और टाउन लिखना है आपको, पोस्टल जो आपका जिप कोड है वो आपको लिखना है। आपका यदि इंडिया से है तो प्लस नाइन वन ही मोबाइल नंबर का कोड होगा और मोबाइल नंबर देना है आपको। उसी पर आपका एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, आप सेंड कोड करेंगे तो वो वेरिफिकेशन कोड आएगा, वो आपको यहाँ मेंशन करना है और फिर आपको नेक्स्ट जो है पर क्लिक करना है। ओके, तो इसके बाद आप नेक्स्ट थर्ड स्टेप पे आ जाएंगे। ईमेल आईडी आपका वही रहेगा जो आपने डाला है, उसका आपके लिए आपको एक पासवर्ड सेट करना है, वही पासवर्ड आपको री एंटर करना है। फिर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको इसमें से जो एरो दिख रहा है वहाँ से आपको जो भी आपको अच्छा लगे वो सिक्योरिटी क्वेश्चन लेके आपको सिक्योरिटी आंसर देना है ताकि वो आपको टैली कर सकेगा। आपकी कंट्री डालना है, आपका पैन नंबर बोला है इसमें, तो इसका इस साइड में जो आपको एरो दिख रहा है उससे आप कर सकते हैं, उसमें पैन भी डाल सकते हैं, आधार कार्ड नंबर भी डाल सकते हैं। आधार कार्ड डालेंगे तो आपको फिर से नाम मेंशन नहीं करना पड़ेगा। तो जो भी आपने डाला है पैन कार्ड या आधार कार्ड, उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ नाम मेंशन करना है और फिर उसके बाद री कैप्चा भरना है। री कैप्चा आपको नंबर वन स्टेप में भी भरना है। तो आपको ना समझ में आया आप रिफ़्रेश कर सकते हैं और फिर उसको क्लिक करके I am not a robot पर क्लिक हो जाएगा। फिर आप नेक्स्ट पर क्लिक करके नेक्स्ट स्टेप पे जा सकते हैं। नेक्स्ट फोर्थ स्टेप में जो है आपका पर्सनल अकाउंट पे आप देख रहे हैं कि रेड मार्क आ रहा है, क्योंकि इंडिविजुअल हमारा है तो पर्सनल अकाउंट है, बिजनेस अकाउंट तभी होगा इन केस जब आप कंपनी वगैरह चला रहे हो। बाकी कंट्री है वो आ गया है अपने आप ही, इंडियन रुपीज़ जो है करेंसी वो है, आप आपके कंट्री के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। आपका जो भी बैंक नाम का नाम है वो आपको मेंशन करना है, आपका खुद का नाम, फिर आपका बैंक जिसमें आप ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं अपने मनी को, और उसका आईएफएससी कोड, आपका पैन नंबर फिर से डालना है, अकाउंट टाइप करंट है, सेविंग है, ये डालना है। और ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बहुत ध्यान से, बहुत केयर से डालना है, और क्योंकि उसी में आएगा। और उसके बाद आ, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उनको आपको एग्री करना है दोनों को, और फिर आगे बढ़ना है और बस सबमिट कर, बस उसके बाद शो होगा कि रिव्यू में है आपका ये प्रोसेस। फ्रेंड्स, तो जैसे ही आपने अकाउंट का पूरा प्रोसेस कंप्लीट किया तो उसके बाद आपको उसी ईमेल आईडी के मेल बॉक्स को चेक करना है जो आपने अकाउंट के लिए प्रोवाइड किया हुआ है। उस उसमें आपको कुछ मेल्स दिखेंगे Payoneer की तरफ से, तो वो जो है उसमें से कुछ मैं आपको बता रही हूँ कि ईमेल आईडी वेरीफाई करने के लिए आएगा, तो जहाँ लिखा हुआ है वेरीफाई माई ईमेल, उसको क्लिक करके आप वेरीफाई कर सकते हैं आपके ईमेल को। उसके बाद कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन मांगी गई है, जैसे IEC code, that is import export code, तो ये आपके पास हो तो आप ये गो टू वेरिफिकेशन सेंटर को क्लिक करके आप कर सकते हैं, यदि नहीं है तो कोई बात नहीं है, ये ऑप्शनल है।
उसके बाद आप देखिए कि आपकी एप्लीकेशन जो रिव्यू के लिए वहाँ बोला गया है कि रिव्यू जो है के लिए गया है तो वो अप्रूव हो जाती है। मेरी एक घंटे के अंदर अप्रूव हो गई थी, थोड़ा टाइम ले सकता है तो इसके लिए परेशान ना हो। फिर उसके बाद जैसे ही आपका अकाउंट बनेगा तो आपको एक वेलकम मैसेज आएगा और वेलकम मैसेज में आपको मतलब आपको पता चल जाएगा कि आपका अकाउंट बन गया है। ये विद इन थ्री डेज़ आएगा जब आपने ये Payoneer का जो पूरा फॉर्म फिलअप किया है। और डिस्कवर Payoneer पर आप क्लिक करके आप डायरेक्ट जा सकते हैं और साइन इन कर सकते हैं अपने अकाउंट में। आपका ईमेल आईडी वही डलेगा जो आपने उसमें डाला है और उसी का पासवर्ड डालकर आप साइन इन कर सकते हैं अपने अकाउंट के अंदर। ओके, तो अब ये डिस्कवर Payoneer में जाके आप उसको क्लिक करके आप डायरेक्ट साइन इन कर सकते हैं। आप Payoneer ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, उसके थ्रू भी आप डायरेक्ट साइन इन कर सकते हैं। आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड आप डाल के और आप साइन इन करिए अपने अकाउंट के अंदर। और अपने अकाउंट के अंदर साइन इन जब करेंगे और उसके बाद आप जब देखेंगे कि आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन के लिए बोला जाएगा, तो आपको टर्न ऑन करना है अपने टू स्टेप वेरिफिकेशन को। और टर्न ऑन जब आप करेंगे तो वो आपसे वेरिफिकेशन कोड मांगेगा, तो आपके फ़ोन पर आएगा, वो आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद वो आपको एक रिकवरी कोड देगा। वो, वो मिलने के बाद आप वापस अपने जीमेल बॉक्स को चेक कीजिएगा, आपका two step verification turn on हो चुका होगा और आपको पास एक जीमेल पर जो है आपका एक ईमेल आया होगा Payoneer की तरफ से और वो आपको ये बता देगा कि आपका verification two step verification turn on हो चुका है। ओके, टू स्टेप वेरिफिकेशन के बाद जब आप अपने अकाउंट में फिर से री एंटर करते हैं, आप नीचे देख रहे हैं you have one required action या टू रिक्वायर्ड एक्शन कुछ भी दिखेगा, आप उसको क्लिक करिएगा तो वो आपसे कुछ चीज़ें जो है इंफॉर्मेशन चाहेगा, वो चीज़ें आपको इन्फॉर्म करना है। ओके, सबमिट नाउ कर। तो सबमिट करने के बाद आपको इस तरीके से दिखेगा अपडेट योर सिक्योरिटी सेटिंग्स को आपने क्लिक किया तो आपसे कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछेगा, आप अपने हिसाब से सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर्स जो है सेलेक्ट कर कीजिएगा, बस उसको चेंज कर दीजिएगा। फिर वो आपको एक कोड देगा, वही कोड आपको डालना है। फिर सिक्योरिटी क्वेश्चंस ये पूछा उन्होंने, मैंने डन किया तो देखिए सेटिंग्स हो गया। अब अपडेट योर प्रोफाइल सेटिंग्स, तो अब हमको ये भी अपडेट करना है तो वो किया अपडेट नाउ. तो उसके बाद आप देख रहे हैं कि ऐसे पर्पस कोड पूछेगा, तो पर्पस कोड आप आपका जो पर्पस आया है यदि आपको इसमें से समझ में आ रहा है तो बहुत ठीक, आप वो सेलेक्ट ही कर लीजिए। और यदि आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है इनमें से कि आपको क्या लिखना चाहिए, तो मैं एक सजेस्ट कर रही हूँ, वो जो है आप वो वाला पर्पस कोड जो है आ, डाल दीजिएगा, पहले देखकर पर्पस आपका जो भी है। तो ये देखिए P one zero nine nine other business services, ये आप पर्पस कोड डाल दीजिएगा और ओके कर दीजिएगा यदि आपको ना समझ में आ रहा हो तो। ये सेव हो गया।
और बस अब उसके बाद आप ये देखिए कि डन करा मैंने और ये देखिए ये दोनों चीज़ें जो हैं हो चुकी हैं अपडेटेड। तो ये चीज़ हम लोगों ने कंप्लीट कर ली। उसके बाद लेट्स गो पर क्लिक करना है और लेट्स गो के बाद जो है आपका जो ये पूरा काम है वो पूरा फिनिश हो चुका है और वो इस तरीके से आपको आपके अकाउंट में ले जाएगा। ओके, तो इस तरीके से Payoneer अलग-अलग कंट्रीज़ में आपके अकाउंट ओपन कर देता है। अभी भी देख रहे हैं आप नीचे you have one required action, तो जब आप उसको क्लिक करेंगे तो आपको उसको आ, क्लिक करने पर जो है देखिए लिखा है you have information to submit, तो आपको सबमिट नाउ करना है। और सबमिट नाउ करेंगे तो देखिए ये दो चीज़ें और हैं जो बाकी हैं। एक प्रोवाइड इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड, तो वो ज़रूरी नहीं है, बट अकाउंट वेरिफिकेशन ज़रूरी है। तो ये गवर्नमेंट इशूड फ़ोटो आईडी के आगे जो एरो है आप उसको क्लिक कीजिए। उसको क्लिक करेंगे आप तो वो आपको इस तरीके के पेज पर पहुंचा देता है। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें हैं, आप पढ़ लीजिएगा और उस पर आपको क्लिक करके आप इसको पूरा जो इन्फॉर्मेशन है वो पढ़कर और फिर आप जो है नीचे उसका जो मांगा गया है कि आप कंट्री जो है आपकी, तो वो तो खुद ही मेंशन कर दिया इंडिया। तो आप जैसे पासपोर्ट या पैन कार्ड दे सकते हैं, तो मैं पैन कार्ड दे रही हूँ जैसे, तो पैन कार्ड किया और यहाँ ऐड फाइल जो है उसको क्लिक करना है और सबमिट करना है। इस तरीके से जो है आप आपका Payoneer account खोल सकते हैं और सब चीज़ें अब ध्यान से समझ कर सेफली कीजिएगा और किसी भी लिंक या किसी भी हेल्पलाइन पर क्लिक करके बातचीत करने की कोशिश ना करें, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है। तो जो भी चीज़ें आपको ज़रूरी थी वो चीज़ें मैंने समझाई हैं। कुछ डाउट रह जाए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, तो कोशिश करूँगी कि आपके डाउट्स को क्लियर कर सकूँ। और बाकी ऐसे कोई इशू नहीं है, आप आराम से Payoneer account आपकी सही इन्फॉर्मेशन देंगे तो आपका Payoneer account जो है आराम से ओपन हो जाएगा। अब उसके बाद का जो प्रोसेस है स्टार मेकर के ब्रॉडकास्टर्स के लिए कि कैसे डायमंड्स को एक्सचेंज होंगे, क्या होगा, तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी, वो आप आगे देख लीजिएगा। आपका Payoneer account बनने के बाद जो है आप एक्सचेंज कर पाएंगे अपने डायमंड्स को, तो वो कैसे करेंगे उसके लिए अगला वीडियो आएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। और सभी फ्रेंड्स से ये निवेदन है कि अपने फ्रेंड्स को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, स्पेशली ब्रॉडकास्टर फ्रेंड्स को, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके और वो मिसगाइड होके कभी आ, किसी फ्रॉड के चक्कर में ना पड़ जाएं। तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और आते रहिएगा हमारे चैनल पर। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye all, take care, keep singing, keep shining, stay musical with me.